आमादमी पार्टी कल सिर्मवर में राजगड में करेगी अपना पहला बड़ा शक्ति प्रदर्शन दिल्ली के स्वास्थे मंत्री सतेंद्र जैन नहरु ग्राउड में संबोधित करेंगे जनसबहा रैली से पहले पचादव जिला के अन्य विदानसबहा शेत्रों में चलाया पार्टी के अन्य विदानसबहा शेत्रों वाले जिला सिर्मवर पर ध्यान के इंद्रित काड़ चुकी है और जिला के गिरी पार्शेत्र में होने वाला आपका है पहला शक्ति प्रदर्शन है राजगड रैली की विवस्ता देख रहा है आपने ता पंकस सोहल ने बताया क एहरुग्राउंड में होने वाली जानसबहा को पार्टी के हिमाचल पर भारी ये उन दिल्ली के स्वास्थे मंत्री सत्य अंतर जायन द्वारा संबोधित किया जाएगा जो और तलब है कि पड़ोशी राजे पंजाब में की सरकार बनने के बाद हिमाचल में खालिस्तानी समर्थकों की कदिविद्या तेज होने धरम शाला स्थी दूसरे विदानसवा पारिशर के बाहर खालिस्तानी जंडे लगने तदा प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक प्रद सिन भाजपा के लिए भी खात्रे की घंटी समझा जा रहा है जिनवा प्रदेश के शिक्षण पर स्वास्ते सास्तानों में खाली पदोता था बदहाल सड़कों को भी आहम आदमी पार्टी द्वारा मुख्य मुद्दा बनाया जा रहा है जी मैं पंकत सोहल आहम आदमी पार्टी की तरफ से हम यहां पे पच्छाद कॉंस्ट्रियंसी में विदान सबक शेत्र में सिर्मौर जिला में एक बहुती विशाल जन सबक एक रैली का योजन करने जा रहे हैं बाइस माई दिन इतवार को और इसमें हमारे मुख्य अतीती रहेंगे जो माननी सेतेंदर जयान जी जो है हेल्थ मिनिस्ट्र हैं दिल्ली सरकार में और उसके साथ हिमाचन प्रदेश के इलेक्शन इंचार्ज भी हैं और उनके साथ और भी जाने माने कुछ चेरे के और लाम आएंगे लेडर्शिप के और इस जन्सवा में पूरे पच्छात से अलग लग गाउं से हरे की ग्राम सभा से हमने सभी लोगों को इन्वाइट किया है और उनका बहुत अच्छा रिश्मौ से उमीद है कि लोग बढ़ चड़के इसमें हिसा लेंगे और अपनी हादरी या दर्श करवाएंगे